श्री सद्गुरु देवाय नमः। भाइयों बहनों, भगवान का हर नाम पावन है, पवित्र है। जिसका जिस नाम से प्रेम हो जाए उसे वही नाम जपना चाहिए, उसका कल्याण होगा यह निश्चित है। बिहारी जी के कितने ऐसे भक्त हैं जिन्होंने राधा नाम जप करके अपना कल्याण किया है। कहते हैं ठाकुर जी को यह नाम बहुत पसंद है, वह खुद राधा नाम जपते हैं। राधा नाम की महिमा अपरंपार है। राधा नाम जिसके जीवन में आ गया तो उसका, उसके जीवन से संकट हमेशा के लिए चले जाते हैं, या ये कह लें कि उसके घर का पता भूल जाते हैं। जीव का भाग्योदय हो जाता है। राधा नाम बहुत कल्याणकारी है, तभी तो वृंदावन में राधा नाम की गूंज है। आज आपको राधा नाम की महिमा से जुड़े, जुड़ी एक सत्य कथा सुनाता हूँ, जिसको दिल्ली निवासी राजेश्वर जी ने भेजी है। यह कथा सुनकर आपको भी पता चल जाएगा कि नाम जप अनहोनी को होनी में बदल देता है। इस कथा को पूरा जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक अवश्य देखिएगा। उससे पहले जिन लोगों ने Achyut Prabhat यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवश्य दबा दें, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन लगातार आपको मिलते रहें। इसी के साथ अगर आपको राम नाम के प्रताप से जुड़ी सत्य कथा का आनंद लेना है तो हमारे दूसरे चैनल गोकुल भवन अयोध्या को जरूर देखें। राजेश्वर जी ने बताया कि राधा नाम का मेरे जीवन में बहुत महत्व है। राधा नाम ने तो मेरा जीवन ही बदल दिया। जिसने भी राधा नाम लिया है उसका जीवन बदल जाता है, उसका भाग्योदय हो जाता है। यह बात केवल अभी तक मैं सुनते आ रहा था, कई संतों के श्रीमुख से सुना भी कि राधा नाम जप करने वाले जीव के प्रारब्ध में लिखा बदल जाता है, अनहोनी होनी बदल जाती है। किंतु जब यह मेरे जीवन में हुआ तो मैं समझ गया कि वृंदावन में राधा नाम का इतना महत्व क्यों है। राधा नाम के जरिए ही मेरे पिता के प्राण वापस आ गए। वह दिन मैं कभी नहीं भूल सकता। आज अपने जीवन से जुड़े उसी अनुभव को आज आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। यह बात सन 2010 की है। उस समय मैं पहली बार वृंदावन गया था। वहाँ मैंने बिहारी जी समेत कई मंदिरों के दर्शन किए। मुझे वहाँ सबसे अच्छी बात यह लगी कि हर कोई राधे राधे बोल रहा है। मेरे मन में उत्सुकता जागी कि सब राधे राधे क्यों बोल रहे हैं, इसका क्या कारण है। मैं एक मंदिर में गया, वहाँ पुजारी जी बैठे थे, तो मैंने जिज्ञासावश उनसे यह प्रश्न किया तो उन्होंने राधा नाम की महिमा का बखान किया। वह बोले कि राधा नाम जपने वाले के जीवन में प्रारब्धवश जो संकट आने वाले होते हैं वह दूर हो जाते हैं। श्री जी की कृपा से हमेशा मंगल होता है। अंत में जीव को पर, परम धाम की प्राप्ति हो जाती है। मुझे उनकी कही बात बहुत अच्छी लगी और मैंने राधा नाम जपने का संकल्प कर लिया। उसके बाद से लगातार मेरे मुख से राधा नाम का जाप शुरू हो गया। शुरू में तो मन नहीं लग रहा था, मन संसार की ओर भाग रहा था। कुछ दिनों के बाद मुझे राधा नाम में आनंद मिलने लगा। तीन माह के बाद यह हो गया कि मैं जपूं या ना जपूं, जब ध्यान देता था तो मन में राधा नाम का जाप चल रहा होता है। मुझे फिर स्वप्न में दिव्य दर्शन भी होने लगे तो मेरा मन, मेरे मन को बड़ा सुकून मिला। मैं समझ गया यह सब राधा नाम का ही प्रभाव है।
आपको बता दूं कि मेरे पिताजी का स्वास्थ्य कुछ सही नहीं चल रहा था। उनको दो हार्ट अटैक पड़ चुके थे, जिसके कारण हम परिवार वाले उनका बहुत ध्यान रखते थे कि उनको कोई ऐसी बात पता ना चले जिससे उनको दिल में किसी प्रकार की चोट पहुंचे। एक दिन रात की बात है, हम लोग खाना खा रहे थे। अचानक उनके सीने में दर्द होने लगा। हम लोग उनको पास के अस्पताल में भर्ती करा दिए तो डॉक्टर ने उनका चेकअप करके कहा कि इनको तीसरा अटैक पड़ा है। हम सभी लोग घबरा गए। डॉक्टर ने अपना ट्रीटमेंट चालू कर दिया। उनको आईसीयू में भर्ती करा दिया गया। सुबह नौ बजे के बाद डॉक्टर ने कहा कि उनकी हालत ज़्यादा खराब है, अभी हम कुछ नहीं कह सकते। मेरा मन बहुत घबरा गया किसी अनहोनी की आशंका से। मेरे मेरा मन ही मन राधा नाम का जाप चल रहा था, जिसके कारण मुझे पूरा विश्वास था कि मेरे पिताजी ठीक हो जाएंगे। आधे घंटे बाद डॉक्टर ने कहा कि उनकी धड़कन रुक गई है। मेरी माँ बहन रोने लगी। मेरा मन अभी भी यह मानने को तैयार नहीं हो रहा था। मैं पिताजी के पास गया, उनके सिर को सहलाने लगा और मन ही मन राधा जी से प्रार्थना करने लगा। करीब पाँच मिनट के बाद अचानक उनकी धड़कन लौट आई तो मैंने नर्स को बताया, वो डॉक्टर को लेकर आ गई। डॉक्टर ने फिर ट्रीटमेंट चालू कर दिया। डॉक्टर ने कहा कि यह किसी चमत्कार से कम नहीं, उनका जीवन अब बच गया है। दो दिनों के बाद पिताजी स्वस्थ होकर घर आ गए। सबसे ज़्यादा आश्चर्य तो तब हुआ जब पिताजी ने उस दिन की बात बताई जब उनकी धड़कन रुक गई थी। उन्होंने बताया कि एक सुंदर सी कन्या आई, उसने कहा आप सो क्यों रहे हो, आप उठ जाओ, आपके परिवार वाले आपको बुला रहे हैं, वो रो रहे हैं। बस मेरी आंख खुल गई। मैंने तब उनको बताया कि वह कोई और नहीं, राधा रानी थी, उन्होंने आपके प्राण बचाए। उस दिन से मेरे पिताजी और माताजी भी राधा नाम का जाप करने लगे। आज भी दोनों लोग पूरी तरह से स्वस्थ हैं, उनको कोई तकलीफ नहीं। यह राधा नाम की ही तो महिमा है कि मुर्दे में भी प्राण फूंक सकती है। भाइयों बहनों, आपने देखा कि राधा नाम आपके जीवन में क्या नहीं कर सकता। जिसने राधा नाम का जाप किया उसका कल्याण होना निश्चित है। राधा नाम जपने वाले को किशोरी जी कभी निराश नहीं करती है। आपको यदि यह कथा पसंद आई हो तो कमेंट में राधे राधे लिखना मत भूलिएगा। अगर आपके पास भी बांके बिहारी की कृपा, वृंदावन और राधा रानी से जुड़ी कोई सच्ची कथा हो तो उसको मेरे व्हाट्सएप या ईमेल पर भेज सकते हैं। ईमेल और व्हाट्सएप नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। राधे राधे।